गोरखपुर पुलिस और वन माफियाओं के बीच जम कर मुठ भेड हुई जिसमें पुलिस की गोली लगने से इनामी बदमाश घायल हो गया जबकि एक साथी बदमाश मौके से फरार हो गया इस दोरान हुई फाइरिंग में चार सिपाही भी घायल हो गये दरसल पुलिस को दो वन माफियाओं के कोसमी जंगल इलाके में मौजूद होने की सूचना मिली थी जिसके बाद पुलिस ने घेराबंदी करते हुए एक बदमाश को गरिफतार कर सफलता हसिल की पुलिस ने घेराबंदी करते हुए पुलिस ने चार अभीक्तों को गिरफतार किया था दो अभीक्त इसमें फरार थे जिसके अंदर आज जो शिर्फ शर्म जिनको पुलिस के साथ पुलिस की मुद्भेड वी है यह भी थे 25,000 रुपय का इनाल था इनकी क्रिमिनल हिस्टी फिलाल पुलिस ने घायल बदमाश और सिपाहियों को अस्पतल में भरती करवा दिया है जहां घायलों का इलाज चल रहा है इसके साथ ही पुलिस अन्य आरोपियों की तलाश कर रही है गुरुखपुर से रुदर प्रताप सिंग पंजाब के स्टी टीवी